हेलो डियर Students, तो काफ़ी दिन से बच्चे परेशान हो रहे थे कि सर हिंदी मीडियम के लिए Best Books बता दो, केमिस्ट्री नीट के लिए प्रिपरेशन करनी है। तो आज आपके लिए हम लोग Best Books लेके आए हैं कि NEET Chemistry निकालने के लिए आपको कौन-कौन सी Best Books मार्केट में अवेलेबल है। पहली बात तो आप दिमाग में से ही निकाल दो कि इंग्लिश मीडियम के लिए तो सर बहुत सारी अवेलेबल है, हिंदी मीडियम के लिए नहीं है। जो इंग्लिश मीडियम के लिए है वो हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए भी अवेलेबल है। नीट निकालना है आपको, कोई पीएचडी नहीं करनी है। तो नीट निकालने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रामबाण किताबें ये दो आपको दिख रही हैं यहाँ पर, इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी है, भाग वन और भाग दो, ठीक है। रसायन विज्ञान की भाग एक और भाग दो किताब आपने देखी हुई है, कोई आपसे छुपी हुई किताब नहीं है, आप लोगों ने देखी हुई है। भाग एक और भाग दो दोनों के दोनों मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। एंड तक रुके रहना, एंड में बताऊंगा जुगाड़, ठीक है ना, एंड में बताऊंगा जुगाड़, टेंशन मत लो। NEET Chemistry निकालनी है, भाग एक भाग दो रसायन विज्ञान की क्लास इलेवेंथ की पढ़ना चालू कर दो, लाइन टू लाइन, कुछ नहीं छोड़ना, सारे के सारे उदाहरण करने हैं, इंटेक्स वाले क्वेश्चन करने हैं, पीछे वाले क्वेश्चन करने हैं, लाइन टू लाइन रीडिंग करनी है। जितनी थ्योरी इसमें अवेलेबल है वो सब आपको याद होनी चाहिए लाइन टू लाइन। कोई थ्योरी के लिए अलग से आपको दूसरी बुक्स खरीदने की जरूरत नहीं है। सबसे पहली बात तो आपको किस पे कमांड बनाना है, थ्योरी पे, लाइन टू लाइन थ्योरी पढ़ेंगे, एक एक लाइन को पूरे अच्छे से एनसीईआरटी की रीड करेंगे। दूसरी चीज आपको सारे के सारे एग्जाम्पल, सारे के सारे उदाहरण सॉल्व करने हैं, ठीक है ना, कुछ नहीं छोड़ना, अंदर का एक भी एग्जाम्पल नहीं छोड़ना, और पीछे की पूरी एक्सरसाइज निपटानी है। पीछे जो एक्सरसाइज दी होती है हर चैप्टर के पीछे, उस एक्सरसाइज को आपको निपटाना है। ये तीन चीजें आपको इन दोनों किताबों के अंदर निपटानी है, लाइन टू लाइन रीडिंग करनी है, एग्जाम्पल्स करने हैं और एक्सरसाइज निपटानी है, ठीक है। दूसरी चीज ये हो गई आपकी भाग दो और भाग एक रसायन विज्ञान की क्लास ट्वेल्थ वाली, है ना, कक्षा बारहवीं की, है ना। भाग दो जो होती है वो पूरी की पूरी क्या है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, आपको पता ही है। भाग दो में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री रहती है पूरी की पूरी। वापस से वही बात बोलूंगा, क्या बात बोलूंगा, सबसे पहली बात तो थ्योरी पूरी की पूरी निपटानी है आपको, थ्योरी पूरी की पूरी निपटानी है। दूसरी चीज आपको क्या निपटानी है, एग्जाम्पल्स पूरे के पूरे निपटाने हैं जो अंदर की तरफ दिए होते हैं थ्योरी के साथ। तीसरी चीज आपको पूरी की पूरी एक्सरसाइज निपटानी है जो पीछे दी होती है। ये तीन चीज तो आपको करनी ही करनी है। जैसे ही आप पूरी थ्योरी पढ़ लोगे आपको समझ में आ जाएगा कि इसके अलावा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है। एक एक लाइन पढ़ के देखोगे, हर लाइन में एक नई चीज छुपी हुई है। बात समझ में आ गई? बहुत ईजी थ्योरी दी हुई है एनसीईआरटी ने, कोई कठिन थ्योरी नहीं दी है, ठीक है। नेक्स्ट जो है, अगर आप बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल्स और ज़्यादा करना चाहते हो तो एग्जाम्पलर, इंग्लिश में एग्जाम्पलर, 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 इंग्लिश में तो एग्जाम्पलर के नाम से अवेलेबल है और हिंदी में प्रश्न प्रदर्शिका के नाम से अवेलेबल है, कक्षा ग्यारहवीं की और कक्षा बारहवीं की, दोनों की दोनों की एग्जाम्पलर आती है रसायन विज्ञान की। इसमें काफ़ी सारे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे, ऑब्जेक्टिव वाले पैटर्न के भी, शॉर्ट आंसर टाइप के भी, हर टाइप के आपको क्वेश्चंस इसमें देखने को मिल जाएंगे। और एनसीईआरटी में जो एग्जाम्पल्स दिए हैं उससे थोड़े ऊपर वाले एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे। तो ये दोनों भी आप टच करके निकलोगे, लगा के निकलोगे।
इसके सारे क्वेश्चंस लगे हुए होने चाहिए आपके, लगे हुए से मतलब सॉल्व करे हुए होने चाहिए, ठीक है। ज़्यादा कुछ नहीं बोल रहा, मैंने आपको अभी तक चार एनसीईआरटी पढ़ने को और दो एग्जाम्पल्स पढ़ने को बोले हैं, दो एग्जाम्पलर पढ़ने को बोले, ठीक है। फिर नेक्स्ट आप और चाहते हो कि हमारा लेवल और बूस्टअप करना चाहते हैं सर, और नीट लेवल के क्वेश्चंस और हमें टच करने हैं, तो ये मार्केट में अवेलेबल है एमटीजी की एनसीईआरटी फिंगर टिप, ठीक है। और भी लोगों ने आपको बताया होगा, बायोलॉजी वाले सर ने, फिजिक्स वाले सर ने, ठीक है। तो एमटीजी की सभी सब्जेक्ट की आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी बुक्स। तो रसायन विज्ञान की भी अवेलेबल है कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं की, तो एनसीईआरटी फिंगर टिप आप ले लो एमटीजी पब्लिकेशन की। इसमें आपको काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रॉब्लम और साथ के साथ असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसमें आपको कैसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, सिंगल करेक्ट, मल्टीपल करेक्ट, ठीक है। और सेकंड आपको कौन से देखने को मिलेंगे, असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। आप इन दोनों को पढ़ लो, ठीक है। असर्शन रीजंस वाले क्वेश्चन से थोड़े कंसेप्ट क्लियर होते हैं, ठीक है। असर्शन रीजन में जैसे स्टेटमेंट फर्स्ट इज ट्रू और स्टेटमेंट टू उसका जो है करेक्ट आंसर, कथन और कारक वाले सवाल जो होते हैं, असर्शन रीजन मतलब कथन कारक, कथन कारक वाले सवाल आपको इसमें खूब सारे भर भर के मिल जाएंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिल जाएंगे, इसी में एग्जाम्पलर के क्वेश्चन भी मिल जाएंगे, इसी में एम्स लेवल तक के क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। बात समझ में आती है, ठीक है। नेक्स्ट किताब जो है हमारी वो है, दिख रहा है आपको, बत्तीस साल, बत्तीस साल के सॉल्व्ड पेपर दे रखे हैं, लेकिन आपको सॉल्व्ड से लेना देना नहीं है, आपको तो खुद से सॉल्व करने हैं। रोज एक पेपर लेके बैठो, बत्तीस साल के पेपर दिए हुए हैं, वो भी चैप्टर वाइज दिए हुए हैं, मतलब आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। जो भी चैप्टर आप एनसीईआरटी से रीड कर रहे हो, क्या फॉलो करना है, देखो सबसे पहले क्या फॉलो करना है, सबसे पहले आप एनसीईआरटी रीड करोगे, एनसीईआरटी की थ्योरी पढ़ ली, उसके क्या क्या लगा लिए, उसके एग्जाम्पल लगा लिए, एग्जाम्पल लगाने के बाद उसकी एक्सरसाइज पीछे वाली लगा ली, समझ गए। एनसीईआरटी में क्या क्या कर लिया, थ्योरी कर ली, एग्जाम्पल कर लिए, बार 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 रिपीट कर रहा हूँ। सेकंड नंबर पे फिर आप उसकी एग्जाम्पलर सोल्व कर लोगे, प्रश्न प्रदर्शिका सॉल्व कर लोगे। एग्जाम्पलर सॉल्व करने के बाद आप आ जाओगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, यानी कि पिछले साल में पूछे गए सवालों पे। किस पर जाओगे, पिछले साल में पूछे गए सवालों पे आ जाओगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे आ जाओगे। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उस चैप्टर के आपको कहाँ मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उस चैप्टर के आपको इस किताब में मिल जाएंगे, चैप्टर वाइज मिल रहे हैं। और क्या चाहिए, 1989 से 2020 तक के मिल रहे हैं। बात समझ में आ रही है, बत्तीस साल के लगाने वाला चाहिए और आप लगा लोगे। कब लगा पाओगे, जब आपकी थ्योरी क्लियर होगी, एग्जाम्पल्स, एक्सरसाइज और एग्जाम्पलर, यहां तक आप करके निकल जाओगे, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और मैं आपको बोल रहा हूं इस पे स्टार लगा लो, ये तो आपको करके जाना ही है, क्योंकि नीट में सवाल रिपीट होते हैं। सवाल रिपीट होने से मेरा मतलब है कॉन्सेप्ट रिपीट होते हैं। अरे कब तक नए कॉन्सेप्ट बनाएगा, कॉन्सेप्ट तो रिपीट होंगे, तो कॉन्सेप्ट रिपीट होते हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो आपको करके जाने ही जाने हैं। भले आप एग्जाम्पलर को छोड़ सकते हो, एग्जाम्पलर को आप क्रॉस मार सकते हो, लेकिन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और ये एनसीईआरटी, ये दो चीज तो आपको कवर करनी ही करनी है। बात समझ में आती है।
ठीक है। तो बस इतनी ही किताबें, यही इंग्लिश मीडियम वालों के लिए अवेलेबल है, यही हिंदी मीडियम वालों के लिए अवेलेबल है। करने वाला चाहिए और आपको करना पड़ेगा। हर दिन टाइम निकाल के आपको एक पेपर निकालना है। बत्तीस साल के पेपर है, ठीक है, छोटे मोटे नहीं है, बत्तीस साल के पेपर है, वो भी चैप्टर वाइज। बहुत सारे चैप्टर है एनसीईआरटी में, हर एक चैप्टर की थ्योरी और एक्सरसाइज करने में आपको टाइम लगेगा और सब कुछ करने के बाद ही आप ये सॉल्व एग्जाम्पल, सॉल्व नहीं मतलब पेपर्स को ट्राई करेंगे आप। ये चैप्टर वाइज जो पेपर दिए हैं प्रीवियस ईयर के, उसको ट्राई करेंगे। और इसको ट्राई कैसे करना है, बिल्कुल जैसे एग्जाम में बैठे हो, ठीक है, उतना ही टाइम देना है। जितने एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, नीट के एग्जाम में जितने केमिस्ट्री के क्वेश्चन आते हैं, जितनी ड्यूरेशन में करने चाहिए, जितने टाइम में करने चाहिए, उतना ही टाइम आपको हर एक सवाल को देना है, उससे ज़्यादा नहीं देना। नहीं आ रहा आगे बढ़ो, नहीं आ रहा आगे बढ़ो, ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करना। टाइम की देखो स्ट्रैटेजी, साथ के साथ स्ट्रैटेजी भी बताता हूँ। अगर आप साथ के साथ ही यहाँ पर क्या करोगे, टाइम को लेकर चलोगे, ठीक है ना, टाइम के साथ सवाल, टाइम के साथ सवाल अगर लेके चलोगे तो आप जीत में रहोगे, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी पेपर देने की साथ के साथ। बात समझ में आती है, ठीक है। मुद्दा ये नहीं होता कि आपने एक दिन में कितने सवाल निकाले, मुद्दा ये होता है कि आपने उस सवाल को कितने टाइम में निकाले, समझ रहे हो। आपने साहब तीन घंटे लगाए, तीन घंटे में सर हमने पांच सवाल करे और बहुत उम्दा सवाल करे, कोई मतलब नहीं है। तीन घंटे में आपको कितने सवाल करने हैं, तीन घंटे में आपको 180 सवाल करने हैं और इस 180 में तो सब कुछ इन्वॉल्व है, बायो, फिजिक्स, केमिस्ट्री सब इन्वॉल्व है। बात समझ में आ रही है? तो हमें टारगेट ये लेना है, तो टारगेट इससे बड़ा सेट करना पड़ेगा। इससे बड़ा टारगेट क्या है, जब आप 200 क्वेश्चन तीन घंटे में निकालने की प्रैक्टिस बनाओगे तब जाके 180 क्वेश्चंस आपके निकलेंगे। और वो प्रैक्टिस कैसे बनेगी, जब आपके सारे कंसेप्ट वाले सवाल आपके हाथ से निकले हों। और वो कंसेप्ट वाले सवाल कहाँ से निकलेंगे, जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाओगे, उससे आपको आइडिया लगेगा किस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। सिंपल, ठीक है, ज़्यादा बात करने से कोई मतलब नहीं है। ये आपको Best Books बता दी मैंने, कौन कौन सी बेस्ट बुक मार्केट में अवेलेबल है। अच्छा, मैं आपको एक बात बोल रहा था कि खुफिया राज, इन सबको खरीदने की ज़रूरत भी नहीं है, पता है, ये सब आपको नेट पे पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगी। किसी को बताना मत लेकिन, है ना, कि मैंने ऐसे बताया था। नेट पे आपको पीडीएफ के फॉर्म में, इंटरनेट पे सब पीडीएफ के फॉर्म में अवेलेबल है, आप जाओ, या फिर आप एनसीईआरटी का ऐप डाउनलोड कर लो। एनसीईआरटी के ऐप पे भी आपको सारी क्लास इलेवन ट्वेल्थ एग्जाम्पलर तो वहीं मिल जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा आपको थर्टी टू ईयर्स के पेपर्स की मैं इसलिए बोलूँगा कि इसको खरीद लो ताकि आपका टाइम वेस्ट नहीं हो। उसमें थोड़ा टाइम वेस्ट ज़्यादा होता है, मोबाइल में या लैपटॉप में देखते हैं तो उसमें टाइम वेस्ट ज़्यादा होता है, ठीक है। इंटरनेट की रिक्वायरमेंट तो पड़ेगी क्योंकि पीडीएफ डाउनलोड करनी है, लेकिन पीडीएफ इतनी बड़ी नहीं है कि बहुत ज़्यादा इंटरनेट की रिक्वायरमेंट पड़े, ठीक है। Thank you so much.